नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट नेशनल इंटरनेशनल अफेयर के क्वेश्चन। और आपको पता है कि अभी पीजीटी हिंदी का पेपर हुआ है तो उसमें हिस्ट्री के क्वेश्चन भी जो था वो पूछे गए थे, तो हिस्ट्री के क्वेश्चंस भी जो है हम डिस्कस करेंगे। तो पहले हम नेशनल इंटरनेशनल अफेयर या फिर CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हिस्ट्री के क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे ताकि exam में हेल्प मिल सके, जो भी आने वाला exam आपका भी है। क्वेश्चन नंबर वन से जो है वो डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं रिसेंटली इंडियाज यूपीआई यानी कि unified payment interface service were launched in which of the following country. बोलते हैं कि हाल ही में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सेवाएं जो हैं वो भारत की किस देश में लॉन्च हुई हैं। तो भारत की ये जो सेवाएं हैं ये कहाँ पर, श्रीलंका और मॉरिशस में जो है वो लॉन्च हुई हैं। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर इंडिया का यूपीआई सिस्टम जो है वो अभी पहुँच चुका है जाकर। तो श्रीलंका और मॉरिशस ऐसी कंट्रीज है जहाँ पर अभी हाल फिलहाल में जो था ये देखने को मिला था। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं recently Alexander Stubb won presidential election of which country. तो बोलते हैं कि अलेक्जेंडर स्टब जो है वो प्रेसिडेंशियल के इलेक्शन जो है इन्होंने जीते हैं। ये कौन सी कंट्री के हैं? तो ये हैं फिनलैंड के। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। फिनलैंड कंट्री के प्रेसिडेंट के रूप में इनके इनके द्वारा जो है वो इलेक्शन जीते गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर वही लिखा गया है कि अलेक्जेंडर स्टब जो है इन, इनके द्वारा जो है वो नेशनल इलेक्शन जो है वो जीते। यहाँ से देखो एक बात ध्यान रखनी है बांग्लादेश के बारे में। बांग्लादेश इंडिया का पड़ोसी देश है। यहाँ पर जो है वो प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन हुए थे तो शेख हसीना जो था वो प्राइम मिनिस्टर यहाँ की बनी थी। अब शेख हसीना प्राइम मिनिस्टर यहाँ की बनी थी। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन बांग्लादेश का प्राइम मिनिस्टर बना है। अगर शेख हसीना बनी है तो वो कौन सी पार्टी से बिलोंग करती है? तो वो अवामी लीग पार्टी से जो है वो बिलोंग करती हैं। अवामी लीग पार्टी का नाम आपने ध्यान रखना है, ठीक है जी। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं recently which country has freed eight imprisoned former Indian navy personnels. तो बोलते हैं कि हाल ही में किस देश ने आठ जो पूर्व भारतीय नौसैनिक कर्मी जो हैं वो कैद किए गए थे उसको रिहा कर दिया है। देखो भारत के जो है वो आठ जो था वो नौसैनिक जो था वो ऐसे थे जो एक कंट्री के द्वारा कैद में लिए गए थे। अब उनको जो है वो रिहा कर दिया गया है। इनफैक्ट उनको फांसी की सज़ा भी जो था वो वहाँ पर सुनाई गई थी, परंतु फिर भी इंडिया के अच्छे रिलेशंस के चलते इनको छोड़ दिया गया है। तो ये कतर कंट्री है, ऑप्शन सी कतर जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं what is the name of NASA's NASA's latest climate satellite which will be survey the world's ocean and atmosphere. बोलते हैं कि नासा का वो नवीनतम जलवायु उपग्रह का क्या नाम है उसका जो विश्व के महासागरों और वायुमंडल का सर्वेक्षण जो है वो करेगा। देखो नासा का जो एक सैटेलाइट लॉन्च किया गया है जो जो क्लाइमेट्स होंगे, ओशियंस होंगे, उनका सर्वे करेगा, उसका नाम है पेस। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। पेस इसका नाम आपने नोट करना है। अगले को यहाँ पर वही लिखा गया है नासा का ये पेस है। पेस का पूरा नाम plankton aerosol cloud ocean ecosystem है और ये आठ फरवरी 2024 को जो था वो लॉन्च किया गया था। ये आपने ध्यान रखना है, किस लिए किया गया है वो तो पता चल ही गया। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं recently which of the following country launched Zircon missile a supersonic ballistic missile. तो बोलते हैं कि हाल ही में किस देश ने supersonic ballistic missile Zircon missile जो है वो लॉन्च की है? देखो ये जो जिरकॉन मिसाइल है ना, ये अभी हाल फिलहाल में लॉन्च की गई है और ये जिरकॉन मिसाइल जो है वो रशिया के द्वारा लॉन्च की गई है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। रशिया ने जो है वो इस मिसाइल को लॉन्च किया है। ये भी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। अब देखो क्वेश्चन ज़रूरी नहीं कि इसी तरह एमसीक्यू बेस्ड पूछ ले जाए, क्वेश्चन स्टेटमेंट बनाकर यही क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि जिरकॉन मिसाइल जो है वो क्या कतर कंट्री ने लॉन्च की है, और स्टेटमेंट वन ये होगी, स्टेटमेंट टू में कोई और स्टेटमेंट दे देंगे तो कतर नहीं होगा, इसका रशिया इस तरह से सही याद ध्यान रखना है। ज़रूरी नहीं है आपको ऑप्शंस देखकर ही आंसर याद आए, आपको आंसर ऐसे ही याद होना चाहिए, ऑप्शन देखने की ज़रूरत ही ना पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं recently who has been honoured with the Lakshmi Narayan international award. हाल ही में किसे लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? जो लक्ष्मी लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है अभी हाल फिलहाल में ये प्यारे लाल शर्मा को दिया गया है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, प्यारे लाल शर्मा को जो है ये दिया गया है। आगे बोलते हैं recently which ministry sign an agreement with FIFA to promote football game in India. तो बोलते हैं कि हाल ही में किस मंत्रालय ने जो है वो भारत में फुटबॉल खेल को बढ़ावा देने के लिए फीफा के साथ समझौता किया है। देखिए अगर हम बात करें कि हाल फिलहाल में ये एग्रीमेंट किसके द्वारा साइन किया गया है, तो ये किस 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 मिनिस्ट्री के साथ साइन किया गया है, तो ये एग्रीमेंट जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ साइन किया गया है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर होगा। फीफा ने जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ जो है ये साइन किया है और इसमें क्या होगा, फुटबॉल जो गेम है ना उसको प्रमोट करने की बात जो है वो कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, बोलते हैं recently which country won the title of ICC under 19 world cup. तो बोलते हैं कि हाल ही में किस देश ने आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का खिताब जीता है। देखो आईसीसी अंडर 19 की अगर हम बात करते हैं ना, तो अंडर 19 का ये ऑस्ट्रेलिया के द्वारा जीता गया है। रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं what is India's rank in World Bank logistic performance index 2023। तो बोलते हैं कि विश्व बैंक की जो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स रिपोर्ट है 2023 की, उसमें जो है वो कौन सा रैंक जो है वो भारत का रहा है। अगर हम भारत के रैंक की बात करते हैं कि यहाँ पर भारत का रैंक क्या रहा है, तो थर्टी एट्थ रैंक भारत का रहा है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, थर्टी एट्थ रैंक आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं what is the theme of world pulses day 2024। तो वर्ल्ड पल्सेस डे जो 2024 में मनाया गया उसकी थीम यहाँ पर पूछी गई है। इसकी थीम रखी गई थी pulses nourishing soil and people, ये ऑप्शन ए जो है वो इसकी थीम रखी गई थी। अब देखो यहाँ पर कुछ एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट या फिर इंपॉर्टेंट बात है कि वर्ल्ड पल्सेस डे जो है वो मनाया कब जाता है, आखिरकार ये भी तो पता होना चाहिए। तो वर्ल्ड पल्सेस डे जो है वो फरवरी के महीने में मनाया जाता है और फरवरी की 10 तारीख को जो है ये मनाया जाता है। फरवरी 10 को जो है ये वर्ल्ड पल्सेस डे जो है वो मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट डेज की अगर हम बात करें फरवरी महीने के इंपॉर्टेंट डे आपने ध्यान रखना है। दो फरवरी को जो है वो वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। चार फरवरी को जो है वो वर्ल्ड कैंसर डे जो है वो मनाया जाता है। बीस फरवरी को जो है वो world day of social justice जो है वो मनाया जाता है। इक्कीस फरवरी को जो है वो इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे जो है वो मनाया जाता है। उसके बाद बाईस फरवरी को जो है वो वर्ल्ड स्काउट डे मनाया जाता है। चौबीस फरवरी को जो है वो सेंट्रल एक्साइज डे जो है वो मनाया जाता है और अट्ठाईस फरवरी को जो है वो नेशनल साइंस डे जो है वो मनाया जाता है। आपने कमेंट करके मुझे बताना है कि वर्ल्ड वेटलैंड डे जो दो फरवरी को मनाया गया था उसकी थीम क्या रखी गई थी, उसकी थीम आपने कमेंट करके बता देनी है जल्दी से। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं यहाँ पर, बोलते हैं यहाँ पर recently ninth edition of Raisina dialogue begin in which of the following city. तो उस टाइम रायसीना डायलॉग हुआ, डायलॉग हुआ था नाइन्थ नंबर का। बोलते हैं कि ये कौन से शहर में जो है वो शुरू हुआ। ये न्यू दिल्ली शहर में जो था वो शुरू हुआ था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। न्यू दिल्ली शहर में ये शुरू हुआ, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर बोलते हैं recently who has been conferred France highest civilian honour the Chevalier de la Legion honour. तो बोलते हैं कि हाल ही में फ्रांस का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसको Chevalier de la la Legion de कहा गया, ये बोलते हैं ये किस, इससे जो है वो किसको सम्मानित किया गया है। तो ये अवार्ड जो है वो शशि थरूर को जो है वो दिया गया है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। शशि थरूर को ये अनाउंस तो पहले कर दिया गया था, परंतु दिया अभी गया था तब हमने ये डिस्कस किया था। परंतु आपने एक और बात ध्यान रखनी है, अभी भूटान पीएम गए थे तो भूटान का हाईएस्ट अवार्ड जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो है वो दिया गया है। तो भूटान वाला क्वेश्चन भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं recently where did prime minister lay the foundation stone of Shri Kalki Dham temple. तो अभी हाल फिलहाल में बोलते हैं प्रधानमंत्री जी के द्वारा जो है वो श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला जो है वो कहाँ पर रखी गई है। कल्कि धाम मंदिर की बात करें तो श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला जो है वो ऑप्शन भी उत्तर प्रदेश में रखी गई है। राम मंदिर जो है बना था, राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था। तो बोलते हैं राम मंदिर के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो हमने सारे के सारे जो है वो डिस्कस कर लिए थे। तो वहाँ से भी कोई क्वेश्चन बन सकता है। देखिए अयोध्या में भगवान राम का जो ये टेम्पल बना है, इस मंदिर को इनॉग्रेट किया गया था 22 जनवरी को। 22 जनवरी आपने ज़रूर ध्यान रखना है कि 22 जनवरी को, 22 जनवरी 2024 ही है, 22 जनवरी 2024 को इस मंदिर को इनॉग्रेट किया गया था। ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। यहाँ पर वही लिखा गया है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है वो इस, ये जो कल्कि धाम टेम्पल है इसकी जो है आधारशिला रखी गई, वही, वही बातें हैं सारी की सारी। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं मल्टीनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज शांति प्रयास, ये जो चौथे नंबर की है, organised in which of the following place. तो बोलते हैं कि अभी हाल फिलहाल में जो बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास चौथे नंबर की एक्सरसाइज है, ये निम्नलिखित में से किस स्थान पर जो है वो आयोजित की गई है। देखो शांति प्रयास चौथे नंबर की एक्सरसाइज की अगर हम बात करते हैं तो ये काठमांडू ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। काठमांडू में जो है वो इसको जो है वो क्या किया गया है, अभी ये हुई है, यहाँ पर ऑर्गेनाइज जो है ये की गई थी।
ये आपने ध्यान करना है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं? बोलते हैं first child friendly police station in India inaugurated in which of the following state. तो बोलते हैं कि अभी हाल फिलहाल में पहला जो बाल अनुकूल पुलिस पुलिस स्टेशन है उसका उद्घाटन किया गया है। वो कौन से राज्य में किया गया है? तो उसका उद्घाटन महाराष्ट्र स्टेट में जो है वो किया गया है। ऑप्शन से सही आंसर है। फरवरी 2024 में इसका जो है वो इनॉग्रेशन किया गया था। ये first child friendly police station है इंडिया का और आज़ाद नगर पुलिस स्टेशन जो है ना यहाँ पर महाराष्ट्र में इसका इनॉग्रेशन किया गया। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। बोलते हैं यहाँ पर इंडियन जो हमारे मॉडर्न हिस्ट्री है या फिर हिस्ट्री के अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं और ध्यान से देखना हो सकता है यहाँ पर एग्जाम में हेल्प मिले। जो डिटेल से बातें बताई जाएंगी उनको भी थोड़ा देख लेना। हमने सफलता सीरीज़ में अभी तक सत्रह पार्ट जो हैं वो हिस्ट्री के डिस्कस कर लिए हैं। सफलता सीरीज़ को देख लेना, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। अभी जल्दी ही उसको हम फिर से एक्टिव कर देंगे और फिर से उसके पार्ट देखने को आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर बोलते हैं क्वेश्चन में बोलते हैं at which Congress session did Dadabhai Naoroji announce that Swaraj was the goal of India's India's political efforts. तो बोलते हैं कि दा, दादा भाई नौरोजी के द्वारा कांग्रेस के किस अधिवेशन में घोषणा की गई थी कि स्वराज भारत के राजनीतिक प्रयासों का लक्ष्य है। तो ये कलकत्ता सेशन में जो था वो की गई थी। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। ये दादा भाई नौरोजी ने जो था वो कलकत्ता सेशन की प्रेसिडेंसी जो था वो की थी या फिर इस सेशन के ये प्रेसिडेंट्स थे, ये प्रेसिडेंट थे। ये 1906 में जो था वो सेशन हुआ था। कब हुआ था? 1906 में सेशन हुआ था। 1906 के सेशन की अध्यक्षता किसने की थी वो पता चल गया। कहाँ हुआ था ये सेशन ये भी पता चल गया। देखिए जी, अगर हम बात करते हैं कि दादा भाई नौरोजी के द्वारा कौन कौन से सेशन इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो था वो प्रिजाइड किए गए थे, तो देखो जो दूसरा सेशन इंडियन नेशनल कांग्रेस का हुआ था 1886 में कलकत्ता में ही हुआ था। इसकी प्रेसिडेंसी भी जो था वो दादा भाई नौरोजी ने ही की थी। और इसके बाद 1906 का सेशन आपने जान लिया, दादा भाई नौरोजी ही जो था वो इसके प्रेसिडेंट थे। इसके अलावा एक 1893 का सेशन है जो कि लाहौर में हुआ था, वो भी दादा भाई नौरोजी जो था वो इसी के इसके प्रेसिडेंट थे। अब हम यहाँ से बात कर लेते हैं कि 1906 के बाद जो 1907 का सेशन हुआ था इसमें कांग्रेस दो भागों में जो था वो बंट गई थी और ये 1907 का सेशन सूरत में हुआ था। रास बिहारी घोष जो था वो इसके प्रेसिडेंट्स थे प्रेसिडेंट थे। ये आपने ध्यान रखना है यहाँ से, ठीक है जी। तो ये सारा यहाँ से क्या सेशंस के बारे में हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं कि जो स्ट्रेची कमीशन है बोलते हैं ये connected with which of the following. तो बोलते हैं कि ये स्ट्रेची कमीशन जो है वो किससे संबंधित है? ये स्ट्रेची कमीशन फेमिन फेम, फेमिन से जो है वो संबंधित है। देखिए जी, जो स्ट्रेची कमीशन है ना ये फेमिन से संबंधित है और ये कौन से ईयर की बात रही कि जब फर्स्ट इस तरह का कमीशन जो था वो बनाया गया कोई भी, तो फर्स्ट फेमिन कमीशन जो बना था ना वो सर रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में जो था वो कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। लगभग लगभग 1880 के आसपास की ये बात रही थी।
या फिर एग्जैक्टली हम बात करें कि कब इसको स्थापित किया गया था तो 1878 में जो था वो इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था सर रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में। तो ये आपने ध्यान रखना है, फेमिन भी ध्यान रखना है साथ में। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं treaty of Mangalore was signed between Tipu Sultan and British East India Company in which year. तो बोलते हैं ये जो treaty of treaty of Mangalore हुई थी, ये टीपू सुल्तान और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुई थी। कौन से ईयर में हुई थी? 1784 में जो था ये ट्रीटी हुई थी, 1784 है। अब देखो जब बात हो रही है इस ट्रीटी की तो आपको सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर पता होना चाहिए। ये 1779 से लेकर 1784 तक जो था वो हुआ था और फिर 1784 में ये संधि जो है वो होती है जहाँ से ये वॉर ख़त्म होता है। इसी तरह आपने ध्यान रखना है कि चार एंग्लो मैसूर वॉर जो था वो हुए थे। पहला एंग्लो मैसूर वॉर 1767 से लेकर 1769 के बीच में हुआ था। दूसरा हमने जान लिया 79 से लेकर 84 के बीच में हुआ था। तीसरा एंग्लो मैसूर वॉर 1790 से लेकर 1792 के बीच में हुआ था और चौथा एंग्लो मैसूर वॉर 1799 में जो था वो हुआ था। वो आपने नोट करनी है सारी बातें। यहाँ पर वही लिखा गया है ट्रीटी ऑफ मैंगलोर जो है वो कब हुई थी, क्या बात है। अगले क्वेश्चन में देखें, बोलते हैं Mahatma Gandhi gave a call for a satyagraha against Rowlatt Act in which year. तो महात्मा गांधी ने जो था वो रॉलेट एक्ट के विरुद्ध जो था वो सत्याग्रह बोलते हैं का आह्वान जो था वो किया था। कौन से ईयर में इन्होंने किया था? तो ये 1919 की जो है वो बात है, 1919 की ये बात है। अभी डांडी मार्च के बारे में महात्मा गांधी जी की पूछा गया था तो वो 1930 की बात है। उसी तरह गांधी जी के इम्पोर्टेंट जो है वो आंदोलन कौन कौन से हैं? देखिए गांधी जी के आंदोलनों में जो है चंपारण सत्याग्रह आ जाएगा, 1917 का ये सत्याग्रह है। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक आ जाएगा, 1918 का है ये। खेड़ा आंदोलन आ जाएगा, ये भी 1918 का है। और रॉलेट एक्ट आ जाएगा, ये भी 1918 का है। बस ये आपने ध्यान रखना है कि ये गांधी जी के इंपॉर्टेंट आंदोलन हुए 1920 से पहले पहले। उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड भी जो है वो होता है, इंपॉर्टेंट वन है वो भी जलियांवाला बाग हत्याकांड। 1919 में जो है ये जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है वो होता है। फिर हमें नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो देखने को मिलती है, 1920 की ये मूवमेंट थी, ये आपने ध्यान रखना है। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद अगर हमें कोई बड़ा बड़ा कोई इस तरह का आंदोलन देखने को मिलता है तो वो डांडी मार्च हो जाता है 1930 का, वो आपने ध्यान रखना है। फिर गांधी इरविन पैक्ट होता है 1931 में, वो भी आपने ध्यान रखना है। आपने ध्यान रखना है कॉम्युनल अवार्ड आया था 1932 में। फिर पूना समझौता होता है 1932 में, ये भी ध्यान रखना है। गांधी जी इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी एक बार बने थे, कौन से ईयर में बने थे और कहाँ पर सेशन हुआ था, ये आप कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, बोलते हैं who led the, यहाँ पर बरहिया ताल एक पीजेंट मूवमेंट हुई थी, बरहिया ताल किसानों का एक आंदोलन हुआ था, इसका नेतृत्व जो था वो किसके द्वारा किया गया था। अगर इसके नेतृत्व की बात करें तो इसका नेतृत्व किया गया था क्यारानंद शर्मा के द्वारा ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। यहाँ से इतना ही जानने को मिलेगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ से कुछ है भी नहीं। ये पहले पूछा गया था बड़े पहले किसी exam में, तो हमने इसीलिए इसको यहाँ पर डाला था। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं who among the following was popularly known as the first social reforming in west reformer in western India. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से किसे पश्चिम भारत का जो है वो पहला समाज सुधारक के रूप में जाना जाता है। अगर हम बात करें कि फर्स्ट सोशल रिफॉर्मर जो वेस्टर्न इंडिया के थे वो कौन थे, वो थे गोपाल हरि देशमुख। गोपाल हरि देशमुख ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। देखिए जी, गोपाल हरि देशमुख जो है वो फर्स्ट रिफॉर्मर थे, इनका नाम इंपॉर्टेंट है। अगर हम और भी बातें यहाँ पर जानें कि और क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हैं वो हो जाएंगे। अच्छा जी, यहाँ पर हमें गोपाल हरि देशमुख के बारे में एक और क्वेश्चन देखने को मिल जाता है कि ये इनका नाम क्या था कोई और, तो लोकहितवादी के नाम से भी इनको जानते थे। लोकहितवादी का नाम आपने ध्यान रखना है, गोपाल हरि देशमुख को जो था वो जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पर बोलते हैं चीतू पांडे के बारे में है question. Chitu Pandey was associated with which of the following revolt. तो बोलते हैं कि चीतू पांडे जो है वो निम्नलिखित में से किस विद्रोह के साथ जो था वो जुड़े हुए थे। चीतू पांडे का नाम आपने इंडियन नेशनल हिस्ट्री में ज़रूर सुना होगा। ये जो था वो जुड़े हुए थे क्विट इंडिया मूवमेंट के साथ जो 1942 में हुई थी, भारत छोड़ो आंदोलन। 1942 का जो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था उसमें इनका अहम योगदान जो था वो रहा था। किस तरह से इनका अहम योगदान जो था वो यहाँ पर रहा था वो हम जानेंगे। देखिए इनका अहम योगदान इस तरह से रहा था क्योंकि उस टाइम क्या था, क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान जो था वो पैरेलल गवर्नमेंट जो था वो फॉर्म की जाती थी। तो सबसे पहली पैरेलल गवर्नमेंट जो था वो चीतू पांडे की अध्यक्षता में ही जो था वो फॉर्म की गई थी। हाँ, कहाँ पर की गई थी वो भी एक अलग से क्वेश्चन बनता है। बालिया में पर फॉर्म की गई थी। बालिया कहाँ पर पड़ता है, ये उत्तर प्रदेश में जो है वो पड़ता है, जहाँ पर ये फॉर्म की गई थी। ठीक है जी, तो ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं who among the following leader was not a founding member of Hindustan Republic Hindustan Socialistical Republican Army. बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सा नेता जो है वो हिंदुस्तान सोशलिस्टिकल रिपब्लिकन आर्मी का संस्थापक सदस्य नहीं था। नहीं जब आपसे पूछा गया है तो इनमें से जो है वो खुदीराम बोस नहीं थे। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। खुदीराम बोस नहीं थे, चलो बिल्कुल सही बात हो गई। परंतु हम यहाँ से एच एस आर ए के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जानेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी हैं। देखिए पहले हुआ करता था H R A, Hindustan Republican Army. Hindustan Republican Army जो था वो 1924 में जो था वो फॉर्म की गई थी। 1924 में जो था ये फॉर्म की गई थी। अब जब ये फॉर्म की गई थी 1924 में तो अलग अलग सदस्य या फिर अलग अलग लोग जो था वो इसके साथ जुड़े हुए थे। कौन कौन सदस्य या कौन कौन लोग जो था वो इसके साथ जुड़े हुए थे, तो यहाँ पर जो था वो राम प्रसाद बिस्मिल हो गए, जोगेश चंद्रा चटर्जी हो गए, सचिन सन्याल हो गए, ये सब लोग जो था वो इसके साथ जुड़े हुए थे, फाउंडिंग मेंबर थे इसके। उसके बाद देखो बीच में चलकर 1924 के बाद 1925 का सिनेरियो हमें देखने को मिलता है कि काकोरी कांड इस दौरान होता है, काकोरी रोबरी इस, इस दौरान जो है वो होती है, ये रॉबरी इस दौरान होती है। और उसके बाद 1924 हो गया, 1925 हो गया, फिर हमें 1928 में एक बड़ी मूवमेंट देखने को मिलती है। 1928 में देखने को मिलता है कि ये जो एच आर ए था, हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी था, इसका नाम बदल दिया जाता है और एच एस आर ए रख दिया जाता है।
एच एस आर ए का मतलब था हिंदुस्तान सोशलिस्टिक रिपब्लिकन आर्मी। इसमें कौन कौन इंडिविजुअल थे साथ में जुड़े हुए? भगत सिंह थे, सुखदेव थे, चंद्रशेखर आज़ाद थे, राजगुरु थे और भी लोग यहाँ पर जुड़े हुए थे। हमें इसके बाद देखने को मिलता है कि 1929 का टाइम आता है। 1929 में जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी वहाँ पर एक बॉम्ब जो है वो फेंका जाता है। तो ये 1929 में जो है वो फेंका जाता है और ये बॉम्ब जो है वो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के द्वारा जो है वो फेंका जाता है। इसके बाद हमें देखने को एक और सिनेरियो मिलता है कि 1931 में कुछ फांसी जो है वो दी जाती है। तो किस किस को फांसी दी जाती है 1931 में? भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को जो है वो फांसी दे दी जाती है। 23 मार्च थी और 1931 था, इनको फांसी दे दी जाती है। तो ये सारे क्वेश्चन यहाँ से ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं the first Indian factory act was passed in 1881 dealt primarily with. तो बोलते हैं कि 1881 में जो था ये पहला जो था वो भारतीय कारखाना अधिनियम जो था वो पारित हुआ था। ये किससे संबंधित था? तो ये चाइल्ड लेबर से जो था वो मुख्य रूप से संबंधित था। तो चाइल्ड लेबर होता था उससे संबंधित था। क्वेश्चन पूछने वाला ये पूछेगा कि कौन उस टाइम जो था वो वाइसराय हुआ करते थे। तो ये लॉर्ड रिपन के कार्यकाल के दौरान हुआ था। रिपन का नाम आपने ध्यान रखना है। रिपन का कार्यकाल 1880 में शुरू हुआ था। 1880 से लेकर 84 तक जो था वो इनका कार्यकाल ये चला था। ठीक है जी। और हमें देखने को मिलता है कि पहला फैक्ट्री एक्ट जो था वो 1881 में आया इन्हीं इसी दौरान। इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी हमें 1883-4 की देखने को मिलती है, 1884 की, वो भी आपने ध्यान रखनी है। इनको जो है वो लॉर्ड रिपन को father of local self government भी जो है वो कहा जाता है, वो भी आप नोट करें, इनको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं where was Azad Hind Fauj form. तो जो आज़ाद हिंद फौज थी उसकी स्थापना, उसका गठन जो था वो कहाँ पर किया गया था। अगर आज़ाद हिंद फौज की गठन की हम बात करते हैं तो उसका गठन सिंगापुर में जो था वो किया गया था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सिंगापुर में जो था वो आज़ाद हिंद फौज का गठन किया गया था। ये डायरेक्टली क्वेश्चन बहुत बार ऐसे पूछा गया है एग्जाम में। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Bal Gangadhar Tilak was sentenced to Mandalay jail in Burma in which year. तो बोलते हैं कि बाल गंगाधर तिलक को जो है वो किस वर्ष बर्मा की जो मंडले जेल थी उसमें सजा सुनाई गई थी। अगर हम बात करें कि बाल गंगाधर तिलक को जो था वो कब मंडले जेल की सज़ा सुनाई गई थी, तो ये बात थी 1908 की। 1908 में इनको जो था वो इस जेल की सज़ा जो था वो सुनाई गई थी। अब 1908 में सुनाई गई थी तो बाल गंगाधर तिलक का नाम ध्यान रखना है, मंडलिया जेल आपने ध्यान रखना है, इनको सज़ा सुनाई गई थी ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर who was the founder of Indian Reform Association in 1870। तो बोलते हैं कि इंडियन भारतीय सुधार संघ के संस्थापक कौन थे जो 1870 में बना था। तो ये थे केशव चंद्रा सेन। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इसके अलावा देखो पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो पीजीटी पेपर वन की टेस्ट सीरीज आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने को मिलेंगे। और देखो जब जिस हिसाब से एग्जाम चला हुआ है ना, एग्जाम आ रहे हैं, उस हिसाब से प्रैक्टिस ही एक ऐसी चीज़ है जो आपको जो है आपकी नैया पार लगाएगी, या यूँ कहें कि नौकरी लेने में जो है वो हेल्प करेगी। तो जितनी प्रैक्टिस आप अपने लेवल पर कर सकते हैं करें। टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में लिंक दिए गए हैं। कोई भी दिक्कत आपको टेस्ट सीरीज में आती है पेमेंट से रिलेटेड तो आप हमें डायरेक्टली ईमेल भी कर सकते हैं, और भी कोई दिक्कत है तो ईमेल आप कर सकते हैं आपकी।
काफ़ी हेल्प जो है वो यहाँ से टेस्ट सीरीज से होने वाली है। अगला क्वेश्चन देखें जी क्या बोलते हैं, महात्मा गांधी जी के बारे में पूछा गया है। यहाँ पर क्वेश्चन देखें क्या पूछा गया है महात्मा जी का, गांधी जी का। बोलते हैं Mahatma Gandhi return to India from South Africa in 1950। बोलते हैं at that time what was the age of Mahatma Gandhi. तो बोलते हैं कि महात्मा गांधी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। अभी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे लौटे थे तो उस समय महात्मा गांधी की उम्र क्या थी? 1915 में जब ये लौटे थे तो उस टाइम इनकी उम्र क्या थी? ये जस्ट 45 ईयर्स के जो था वो हुआ करते थे। और देखो 45 ईयर्स के हुआ करते थे। हम पढ़ते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? ये 9 जनवरी को जो है वो प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, क्योंकि 9 जनवरी थी और 1915 ईयर था जब महात्मा गांधी वापस आए थे और उसी दिन को याद करने के लिए ये प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं चूज द करेक्ट ऑप्शन. कुछ करेक्ट ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको करेक्ट वन चुनना है। क्या फाउंडेशन बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की 1914 में हुई थी? शिवाजी फेस्टिवल क्या 1895 में स्टार्ट हुआ था? गोपाल कृष्ण गोखले की डेथ क्या 1895 में हुई थी? और बाल गंगाधर तिलक को मंडलिया जेल में भेजा गया, अच्छा मंडलिया जेल से ये रिलीज़ हुए थे क्या 1913 में? अगर करेक्ट ऑप्शन चुनना है तो शिवाजी फेस्टिवल 1895 में स्टार्ट हुआ था, ये बिल्कुल करेक्ट दिया गया है। बाकी स्टेटमेंट्स की बात कर लेते हैं। जो यहाँ पर दिया गया है कि 1895 में ये जो था वो स्टार्ट हुआ था गणेश गणेश उत्सव। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं गोपाल कृष्ण गोखले जी की, 1866 में इनका जन्म हुआ था और 1915 में इनका देहांत हुआ था। बाल गंगाधर तिलक की बात करते हैं, 1908 से लेकर 1914 तक ये मंडले जेल में जो था वो रहे थे, ये आपने ध्यान रखना है। और उसके बाद तो आपको पता ही है कि होम रूल लीग मूवमेंट की स्थापना होती है। तो ये जो इंडियन होम रूल मूवमेंट जो है वो स्थापित की जाती है, ये 1916 में ही जो है वो फिर स्थापित की जाती है, ये भी आपने ध्यान रखना है। और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की हम बात कर रहे हैं तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो है ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में स्थित है। 1916 में इसकी स्थापना की गई थी। 1916 की आपने यहाँ पर होम रूल लीग या फिर इंडियन इंडियन होम रूल भी आपने जान लिया। तो ये सारे इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए जो आपको याद रखने हैं। बाकी देखिए टेलीग्राम पर ज्वाइन करने के लिए अपने टेलीग्राम से सर्च करना at the rate all exam thirty one. अगर आप अपने टेलीग्राम से इस तरह से सर्च करेंगे at the rate all exam thirty one तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। आप हमारी ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितने भी आपके एग्ज़ाम हैं, जिस भी एग्ज़ाम में जीके पूछी जाएगी, HIMACHAL GK पूछी जाएगी, उस एग्ज़ाम की मैं कहूँगा कि ये टेस्ट सीरीज़ जो है वो एक तरह से चाबी है। हर एक एग्ज़ाम को क्रैक करने में आपकी यहाँ यहाँ से हेल्प हो जाएगी। डिपेंड आपके ऊपर करता है आप कैसे प्रैक्टिस करते हैं। टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेना। That's all. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.